आज मैं आपके लिए कुछ बहुती इंपॉर्टेंट बात एक बहुती जरूरी बात आपके लिए हूँ जो कि आपको इस वीडियो के तुरू पताच पढ़ने वाले हैं तो पहली बात मैं आपको बता दूँ कि अगर आपने क्लास 11 को पास किया है और आप क्लास 12 में गए है तो ये वीडियो आपके लिए है आपके लिए बहुती इंपॉर्टेंट है कि आप इस वीडियो को देखें और इस वीडियो का बेनिफिट उठाएं तो मैं बताने से पहले आपको यह बताना चाहता हूँ क्या आपको याद है 25th of March हाँ सर याद है जनता करफ्यू लगा थ और गन्यूर थै किव तने गवरों से बाहर नहीं निकलेगा संडे को उसके बाद क्या हुआ था सर उसके बाद लौकडाउन चालू हो गया लौकडाउन चालू होने से क्या हुआ कुछ नहीं सर हम दिन के पर थे एक दिन दो दिन तीन चार दिन कि आज लोकडाउन खुलेगा आज खुलेगा मुदी जी ने 21 डेस का लोकडाउन वाँ पर डेक्लेयर कर दिया था उसके बाद जैसे ही 28 डे आया और आपने सोचा कि बस अब मैं घर से वहाँ निकलूंगा अब अब मैं कहीं जाओंगा अब मैं अपने स्कूल जाओंगा अब मैं अपनी क्लासे जाओंगा अब मैं घुम फिरूंगा वैसे क्या हुआ लॉकडाउन एक्स्टेंड हो गया और लॉकडाउन अगेन 14 डेस के लिए और एक्स्टेंड हो गया सर ये तो बहुत बुरी बात हो थी हां जी आपके लिए भी और हमारे लिए भी पर ये हमारी सेप्टी के लिए जरूरी था एनि बहुत ही राइट स्टेप था बाया रिस्पेक्टिव गवर्मेंट राइट अच्छा तो सर फिर क्या हुआ फिर भी हम वेट करते रहे फिर भी हम वेट करते हैं कि अगें 14 डे से सर यह जो लॉडवडाउन आगे आया है इससे हमारे सपनों का क्या हमारी पढ़ाई का क्या वांप्ओी पबाबा क centrale a Puis कि हम च वनेंगे हम आपके लिए यहां पे आपको कुछ नहीं करना है बस अपने जीवन के रोज के 30-35 मिनिट्स हमें देंदेने हैं और बात ही आपकी सारी प्रॉब्लम हम लेने के लिए यहां पे रेडी हैं तो सर क्या हमें क्या करना है आपको मैं बताता हूं कि हमने हमारे न्यू बाचेस यस अब सरी सुनदें न्यू बाचर्श मुक्त कर दी हैं अगर आप हमारे क्ला से में होते हैं रेगोलर क्ला सामते हैं वैसे हमने अप न्यू बाचिस घर कर दी यह बस फरक ही है पच्चों कि इस बार जो आप पढ़ाई कर रहे जब तक आपका लॉकड़ान पीरियर रिय्ट ह में होगा क्या देखिए बहुत इंपोर्टेंट बात है कि आप क्लास 12 में है आपके लिए इस समय अगर आप देखें तो आप घर में फ्री हैं आपके पास को दूसरा काम नहीं और यही चीज है जिसके लिए आप भगवान से मांगते थे कि काश ऐसा हो जाए कि हमें स्कूल ना जाना पड़े काश ऐसा हो जाए कि हमें क्लास ना जाना पड़े हम दिन भार घर पे रहें अब हो भगवान ने आपकी सुन ली और आपको समझ में भी आ रहा है कि यह बिल्कुल भी अच्छी बात नहीं है एक हट तक अच्छा है पर देम मास्ट भी और वेल एंड प्र 11th of May से याने कि आज जब आपको वीडियो डिलिवर होगा आपको ही वीडियो मिलेगा आज से ही हमारे न्यू शेशन स्टार्ट हो रहे हैं सर न्यू शेशन में क्या होगा न्यू शेशन में आपको मैं आप बता दू कि बेसिकली जो सेशन है यहाँ पे आपको रेगुलर ह रेगुलर लेक्चर डिलिवर होंगे आपको थोड़ा सस के बारे में और बता देता हूं जो रेगुलर लेक्चर डिलिवर होंगे वो होंगे इस प्रकार से कि MWF that is Monday, Wednesday and Friday Economics के लेक्चर आपको मिलेंगे and TTS that is Tuesday, Thursday and Saturday Accountancy के लेक्चर मिलेंगे Sunday के आपको computer and English के लेक्चर मिलेंगे, right? हो सकता alternatively computer या English हो, यह हो सकता है computer पहले English बाद में बिल्कुल बच्चो, free of cost देख सकते हो आप सारे lectures और आपको सिर्फ और सिर्फ marginal classes का आपको application डाउनलोड करना जो कि आपको play store में available हो जाएगा उसको आप जैसे ही डाउनलोड करेंगे, डाउनलोड करने के within one hour आपको management से call आ जाएगा, आपको सारी details अंधादी जाएगी, सब कुछ आपको तौपर explain कर दिया जाएगा application में सिर्फ और सिर्फ आपको videos ही नहीं मिलेंगे, आपको वहाँ पर quiz मिलेंगे, आपको माँपर mcq मिलेगा, आपको माँपर test मिलेंगे, आपको माँपर notes मिलेंगे यह सारी चीज़ें आपके लिए free of cost होने वाली है जिससे आपको अपनी पढ़ाई करने में कोई भी problem ना हो देखिए friends यहाँ पे हमारे जो lockdown है या हमारे जो school है वो अभी बंद है पर आपको बहुत अच्छी से पता है कि कभी ना कभी तो खुलेंगे कभी ना कभी तो school खुलना ही है और यह तैह बात है एक्जाम्स होने है यह तैह बात है देखिए schools भी इस समय बहुत जादा रश करेंगे जैसी उनका भी एक सेक्ट टागेट होता है ठीक है उस टागेट को अचीव करने के लिए उनको उतना से लेवस पढ़ाना पड़ता है पर अभी जब कि lockdown के चलते ही नहीं हो पाया को आपको पता है school में वो थोड़ा सा rush करेंगे जिसके चलते हो सकता है कि आपको जैसे school open हो या school में exam देना हो तब तक आप बिलकुल blank को आपके पढ़ाई नहीं हो और हम यहाँ पे wait नहीं कर सते because this is class 12 यहाँ पे exam को आपके वोई होने है जो vote के होने है यहाँ जो problem चल रही है इसको एक हद तक consider तो किया जाएगा जो exams का schedule और time है उसको बहुत delay नहीं किया जा सकता तो इस वज़े से आपको अपनी पढ़ाई को maintain करके रखना है देखियार मेरा आपसे इतना ही कहना है कि रोज के रोज अगर आप 30 to 35 minutes पढ़ रहे हैं तो उसमें आपका कुछ नहीं बेगड रहा है क्योंकि सारी चीज़ने आप continuously वैसे कर रहे हैं बराबर से जैसे आप करते आ रहे थें बस अपने डाइमटेबल में 35 minutes के लिए आप ये भी आड़ कर लेज़े कि अपनी studies तो सर इसका आपको फाइदा क्या होगा अचा इसका फाइदा आपको यह होगा कि जैसे schools खुलते हैं आपकी पास already knowledge होगी आपकी पास already अपनी subjects के understanding होगी already आप पीछे नहीं रहेंगे और आप up करके उस space में चल रहे होंगे जो school आपको लेना चाहता है हो सकता है वो सारे chapters जो school आपको test लेने वाला या पढ़ा आ रहा है वो सारे हमने cover भी कर ली हो तो उससे आपको बहुत benefit होने वाला है जानते हैं तो Institute of Chartered Accountants of India मैं आपको बताता हूं बच्चों CA is one of the toughest course in our India अगर आप देखेंगे which is the toughest course Google में करेंगे तो आपको answer देगा CA सर क्यों बता रहे हो क्योंकि बच्चों अपने यां जो faculties है they are well qualified chartered account accountants as well as CA sprints आपको पढ़ाने वाले हैं तो doubt की कोई गुंजाईश नहीं आने वाली है आपको यह पता होना चेका आपका educator कौन है आपको पढ़ा कौन रहा है शब्द भी ऐसा ना ओड़ आपको ना पता रहे जाए तब तो आपने पढ़ा नहीं तो आपने फिर रट लिया है तो बहुत ज़रूरी है कि आप पढ़ें चीजों को सिर्फ और सिर्फ रटेना हर एक concept कोई भी शब दिया कोई भी concept ऐसा नहीं जिसका क्यों ना हो जिसको रटना पड़े ऐसा तो कुछ है नहीं लाइफ में समझ लिजे और अगर आप रट के पड़ते हैं तो आपने shortcut अपना लिया and short term gain is a long term pain यह बात ध्यान रखना अगर आप shortcut अपना आते हैं तो आपको आगे जाके बहुत problem होती है याद करो मैं आज का वो question जो आपने पहली पहली बार खुद से समझ के कर लिया था वो आपसे आज भी करा दिया जाए आपको तुरंट बार उस समय भी बोला जाए पता क्यूँ क्यों आपने उसको समझा था और रटा नहीं था और याद करो वो सारे समय जब आपने चीजों को रटा था तब क्या हुआ था सर तब बहुत बड़ा disaster हुआ था कि आपको आज वो चीजे नहीं आ दे आज वो चीजे आपको नहीं करते बने तो मेरा आपसे सिर्फ इतना ही कहना है कि चीजों को समझे तो बहुत ही जादा conceptually समझना जरूरी है यहाँ पे हमारी class में theory theory जैसा है ही नहीं सब practical है practical को तो ऐसा बना के रखा जिसका कोई हिसा भी नहीं ठीक है आपको मौपत हो जाएगी है सारे subject से आपको इस समझ में आएगा commerce क्या commerce के अंदर subject क्या यही subject क्यों उनके माइने क्या तो आपको जो accounts deal करेंगे वो chartered accountant yes CA unshull sir deal करने वाले है वैसी accountancy के लिए हमारी पार बहुत सारे faculties हमारी पार CA finalist गौतम sir है हमारी पार CA finalist आजे sir है यह सारे लोग आपको accountancy deal करने के लिए help करेंगे CA finalist प्यूस चोहान sir है जो आपको इसको deal करने के लिए help करेंगे theory के लिए CA experience वापनल sir है यानि कि मैं आपको पढ़ाऊंगा theory that is economics right business के लिए हमारे पास net qualified मैं है जो आपको पढ़ाती है right तो हमारे पास सारे ही subjects के लिए आपको qualified faculties मिलेंगी और यह हम नहीं बोल रहे हैं आप जो उनसे पढ़ेंगे का आपको खुद समझ में आजाएगा आपको difference देख पाएगे तो मेरा आपसे ही कहना है कि इस course का please आप फाइदा उठाएगा बेनेफिट उठाएगा right देकि थोड़ी से हमें problem होगा थोड़ा सा हमें दिक्कत होगी कि सर हमारा daily routine है हम रात में late सोते हैं सुबह लेट उठते हैं फिर हमें यह सारी चीज़े करनी पढ़ती है बच्चों change लाना पढ़ता है right अगर आपको change लाना change अपने result में change देखना है तो आपकी activities में change लाना बहुत जरूरी है right मान लो आप जो activities कर रहे थे जो आप पढ़ाई को हमें देते थे maybe 30 minutes maybe 1 hour maybe 1.5 गंटे उससे अगर आपका 80% आता था तो आपको 95 प्लस लाने के लिए इसको change करना ही पढ़ेगा आप यह 30 minutes को लेके या आप यह एक गंटे को लेके इस change को नहीं ला सकते आपको change लाने के लिए change करना पढ़ता है बच्चो एक बार बता दो यह चीज़े बहुत आसान है तो बहुत सारे बच्चोंगे जो रोज सुगा है होंगे या अपना time waste कर रहे होंगे बच्चों एक बात ध्यान रखना comfort zone बहुत अच्छी जागे बट वहां कुछ हासिल नहीं होता यह बात बहुत ध्यान रखना कि अगर आप अपने comfort zone में हो उससे बहां नहीं निकल रहे हो तो आप अपने आपको upgrade नहीं करता है and life is all about upgrading right and when you learn you upgrade जितनी आप अच्छी habit अपने अंदर डालेंगे जितना आप reading बहुत समय आपके पास अपना personality development करने के लिए right your personality is the reflection of your brain तो अपने brain को develop कीजिए अपने पढ़ाई में studying arts दीजिए अपनी पढ़ाई कीजिए अपने articles पढ़िए newspaper पढ़िए वो सारी चीज़े इसमें आप कमजोर उसको upgrade कीजिए और पढ़ाई को अपने time पढ़िए तो आपको बहुत time देखेगा right तो मैं आपको थोड़ा सा यह बता दूं कि courses के बारे में आप further के बारे में further detail देखु कि बचो 11th of May से courses चालू है यह classes चालू है आपको regular classes मिलेंगे regular update मिलेगा आपको सारे चीजों के बारे में regular lectures आपको MCQ मिलेंगे आपको test मिलेंगे in case of any doubt आप तुरंट call करके application में पूछ सकते हैं आपको तुरंट डाउट भी clear हो जाएगा right यह बात भी clear हो गई अचा सर आगे क्या होने माले अब अच्छो जैसे lockdown खतम होता हम class में मिलते हैं तो पूरा class में तो जादू होता है class में जादू होता है यह हम नहीं बोलते हैं अगर आप अपने कोई भी आपका past student है जो marginal classes से पढ़ा हो आप उनसे पूछ सकते हैं हमें बोलने की जरूवत न रहते हैं जिससे उनको बिल्कुल भी ऐसा फील नहीं होता कि हमें guidance नहीं मिला तो उनको proper guidance with conceptual knowledge देने का काम as a friend हम उनसे जोड़ जाते हैं हमेशा के लिए हम उनसे जोड़े रहते हैं हमारा first batch भी हमाय से हमाय साथ आज तक जोड़ा हुआ है तो आपको मैं थोड़ा से बता कि हम इसको throughout जैसे class में हम चलेंगे तो class में हम चीजों को और बहतर करेंगे course complete होने का वैसे थोड़ा सा delay हुआ है तो I am not very sure कि class में हमें थोड़ा सा इसको time को extend करना पड़ेगा because quality needs time ठीक है भड़ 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 पड़ पड़ाना बहुत आसान है एक दिन में दो chapter कराना है तो जब आपको base यह नहीं पाता तो journal क्या पड़ोगे तो रटाने वाला बात होगे तो इसलिए quality needs time तो हो सकता है course complete होने तक वैसे हमाय November रहता है आप December हो जाए और December course दो बार revision के साथ होता है plus additional crash course होता है जो कि end में होता है तो आपका total course तीन बार हो जाता है और crash course में भी बिल्कुल crash जैसा नहीं होता है और regular बात जैसे होता है आपको कम समय में पूरा ही समझाया जाता है तो मैं आपसे बस यही बोलना चाहता हूं कि अगर आप फाइदा उठाने चाहते हैं बच्चो इस बार ना जिम्मदारी से पड़ो और इस बार ना अपने parents के लिए बहु पून पसीना बहा के आपके ले किया तो आपका समय है कि class 12 में जिम्मेदारी से पड़के उनके लिए result बनाए और उनको deliver करें पका तो मेरा आपसे ही कहना है कि our team is ready अपनी सारी tension हमें दे देजिए we are ready to solve each and every problem of yours and we will stand beside you until the last day of your examination तो आपको बिल्कुल भी tension लेने की जरूरत नहीं है पका तो मेरा आपसे यही कहना है इन कोर्स का benefit लीजिए अपने application को download कीजिए application download करेंगे देखिए अब lectures YouTube पे भी अबलेबल है पर application download करने से आपको MCQ का फाइदा, notes का फाइदा and 24-7 assistance in case of doubt का फाइदा आपको मिल जाएगा जो की YouTube पे नहीं मिलेगा इसलिए application बहु पक्ता हम सारी चीज़ों को लेके महाँ पे चलते हैं तो Instagram में आपको सारी बातें आपको पता चल जाएंगी, right? अचा, तो यह सारी बातें आपके लिए बहुत important थी, बस आपको एक बात और बता दू, online platform कभी भी live classes का substitute नहीं हो सकता, right? हम आपको पूरा deliver कर रहे हैं वैसे यह पूरी कोशिश कर रहे हैं कि आपको connect हो, हम आपको हर चीज़े समझाए, but life class, life class यह होती ही, तो जब live में आएंगे तब आपको बहुत ज्यादा मजा आने वाला है, online भी हम पूरी कोशिश करके आपको वही deliver करेंगे, जो आपके course के लिए जरूरी है, right? किसी भी तरीक पर यूटूब चैनल पर हमारे जो इस साल के जो पेपर होगे तो बोर्ट के उन बच्चों का feedback देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि उनने कितने easily वो questions को tackle किया and with concept and with knowledge, right? हमारे faculty इतने जादा आपको help कर सकते हैं और कोई भी faculty ऐसा हैं जो आपको ना बता सकें, सभी इतन कावल हैं कि आपको payment और expenditure तक का अंतर बता सकें, सर ये हां जी छूटी छूटी बाते हैं आपको पर शायद ना पता हो को payment expenditure में भी अंतर होता है, तो अशी बारीक बारीक बाते हैं, सर theory subject में चीज़े क्यों है, क्या है, practical exposure क्या है, उसका कैसे related है हो practical world से, बहुत ही ज़्या तो 100 रहता है, ना एक कम और ज्यादा का तो सवाली में, पूरी मेहनत करेंगी हम आपके साथ करें, आप मुझे 100% दीजिए, मैं 500 दूँगा, हमारी टीम 500 देगी, हम आपके लिए करने के लिए ready हैं, सो मेरा आप से ही कहना है कि अगर आप हमारे साथ free of cost पढ़ाई करना चा करेंगे हमारे साथ इमानदारी से पढ़ने के लिए ready हैं, तो हम आपके लिए तो बस अगर आप है, आप पढ़ने के लिए ready हैं, जिम्मेदारी से इस बार अपने लिए यह नहीं, अपने parents के लिए और जिम्मेदारी से तो प्लीज आप हमारे application को download कीजे, YouTube को subscribe कीजे और Instagram क follow कीजे, right, मिलते हैं फिर हम हमारे lectures में, जो कि बहुत ही interactive and interesting होने वाले हैं, अगर आपको इससे related, कोई भी query होने वाली है, कि sir, lectures कैसे क्या और होंगे, तो further हम आप नंबर पर आप contact कर सकते हैं, 999-388-160, जो lectures update होंगे, उसका timing होगा 7 PM, ओके, चलिए, thank you so much, मिलते हम lectures में, till then enjoy, पढ़ाई कीजेगा, और अपने आपको, और अपनी family को safe रखिएगा, बाहर मत निकलिएगा, and government के दिये हो instructions को follow कीजेगा, चलिए, till then, bye-bye, मिलते हैं हम lectures में,